Yudiz Solution limited नाम से एक नया IPO खुलने वाला है जो कि चार चार अगस्त से आठ अगस्त के बीच में खुला हुआ रहेगा और इसका जो लिस्टिंग है वो सत्रह अगस्त को हो जाएगा। अब ये जो यूडीज़ है ये क्या करती है, ये कंपनी है जो कि IT solution और consultancy services प्रोवाइड करती है। सो अब अगर इसके जो जो services प्रोवाइड करती है अगर उसको हम देखते हैं तो ये काफ़ी सारे मिक्स हैं काफ़ी सारी services का। जैसे ये अगर आपको ऐप बनवाना है, अपना खुद का Mobile app बनवाना है, आपको वेबसाइट बनवानी है, आपको अपना जो सिस्टम पूरा Blockchain पे शिफ्ट करना है, आपको Digital Marketing करवानी है, पीसी गेम्स बनवाने हैं, आपको पूरा मतलब Hybrid एप्स बनवाने हैं, आपको मतलब ई कॉमर्स से वेबसाइट, E-Commerce Website बनवानी है, फिर ई कॉमर्स में अपना जो बिजनेस है उसको शिफ्ट करना है। तो ये काफ़ी सारे अलग अलग टाइप की services ये कंपनी प्रोवाइड करती है एक ही रूफ के अंदर में। सो ये काइंड ऑफ प्रोजेक्ट बेसिस के ऊपर काम करती है जिस हिसाब से कंपनी के services हैं। सो अब यहाँ पर ये कंपनी हमसे क्या चाह रही है, सो अगर इसकी बात करें तो ये एक सौ पैंसठ रुपये के ऊपर अपना IPO लेके आई, आठ सौ का लोट साइज है। ऑफकोर्स ये SME IPO है, छोटी कंपनी का IPO है। सो यहाँ पर आपको एक IPO फाइल लगाने के लिए एक लाख बत्तीस हज़ार रुपये की जरूरत पड़ने वाली है। अब यहाँ पर कंपनी जो है चौवालीस करोड़ चौरासी लाख रुपए इस IPO के थ्रू उठाना चाह रही है और सारे के सारे पैसे कंपनी के पास में जाने वाले हैं। कोई भी यहाँ पे इन्वेस्टर जो है वो बेच नहीं रहा है, पहले से जो प्रमोटर वगैरह वो नहीं बेच रहे हैं अपने शेयर्स, बस पैसा उठा रहे हैं मार्केट से। अब यहाँ पे कंपनी कमाई किस हिसाब से कर रही है, अगर लास्ट ईयर की बात करते हैं तो कंपनी ऑन एन एवरेज साढ़े चार परसेंट के ऊपर टोटल रेवेन्यू का साढ़े चार परसेंट के आसपास कमा रही थी। ठीक है, अठारह करोड़ का रेवेन्यू किया था, नेट प्रॉफिट जो है यहाँ पे चौहत्तर लाख का किया यहाँ पे कंपनी ने किया। सो यहाँ पे अगर हम लोग क्लियरली देख पा रहे हैं कि यहाँ पे चार साढ़े चार परसेंट के आसपास नेट प्रॉफिट कंपनी ने कमाया है। अब यहाँ पे अगर इस साल का रेवेन्यू देखते हैं तो रेवेन्यू में काफ़ी अच्छा खासा इंक्रीज हुआ, मतलब काफ़ी अच्छी खासी कमाई की है और नेट प्रॉफिट जो है वो भी अच्छे खासे बढ़े हैं, तो लगभग दस परसेंट के आसपास नेट प्रॉफिट हो गया। मतलब यहाँ पे इकोनॉमीज ऑफ स्केल देखने को मिला, खर्चा कम रहा बट प्रॉफिट्स बढ़ गए। अब यहाँ पे अगर इसी चीज़ को अगर हम इसके एक और साल पहले कंपेयर करके देखते हैं तो वो तेरह करोड़ का इन्होंने रेवेन्यू किया, अस्सी लाख का। तो यहाँ पर अगेन जो आपको क्लियरली यहाँ पे देख पा रहे हैं कि भाई साढ़े चार पाँच परसेंट छः परसेंट के आसपास में नेट प्रॉफिट कंपनी ने कमाया है, लगभग छः परसेंट का जो नेट प्रॉफिट कमाया। बट दो हज़ार बाईस के अंदर इसके जो रेवेन्यू है वो बढ़ गया बट प्रॉफिट्स कम हो गए। बट इस साल IPO था तो रेवेन्यू तो अगेन बढ़ा बट प्रॉफिट्स भी डबल हो गए लगभग। मतलब IPO ईयर में और नेट प्रॉफिट जो होते हैं ऑटोमेटिकली बढ़ जाते हैं। ये एक काइंड ऑफ जादू है, ये मतलब इस हवा में ही जादू IPO वाली में सारी कंपनी बढ़ जाते हैं, कोई एक दो का नहीं है, सभी का मैक्सिमम बढ़ जाते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। तो ये कंपनी जब IPO लेके आ रही है तो ये जो पैसे इकट्ठे होने वाले उनका क्या करने वाली है, तो कंपनी यहाँ पे बहुत सारी अपनी चीज़ें बताई कि ये एक्विजिशन करने वाली है, दूसरी कंपनी को खरीदेगी, छोटी मोटी कंपनीज को, और नए प्रोडक्ट्स और टेक्नोलॉजीज़ को इंट्रोड्यूस करने वाली है, मार्केटिंग के ऊपर खर्च करेगी, नेटवर्किंग के ऊपर खर्च करेगी, कैपिटल एक्सपेंडिचर, वर्किंग कैपिटल और जो IPO लेकर उसमें खर्चा होने वाला है उसके ऊपर खर्च करेगी। मतलब ओवरऑल कंपनी जो है, कंपनी पर लोन वोन तो है नहीं, सो कंपनी लोन वोन लेना भी नहीं चाह रही है, जिस वजह से कंपनी IPO लेके आई है और अपने एक्सपेंड करने के ऊपर पैसा खर्च करने वाली है। So I hope company future में और पैसे उठाने वाली है आईपीओज या फिर दूसरे सोर्सेज के थ्रू, हो सकता है राइट इश्यूज के थ्रू, क्योंकि कंपनी इस हिसाब से एक्सपेंड कर रही है और जिस हिसाब से कंपनी का फोकस है, कंपनी इन्वेस्टर से और पैसा उठा सकती है फ्यूचर में। और कंपनी के जो रेवेन्यूज़ हैं वो बढ़ रहे हैं अच्छे खासे और फ्यूचर में उम्मीद है कि बढ़ेंगे क्योंकि जो पूरा का पूरा सेगमेंट है उसी तरफ शिफ्ट हो रहा है। But the problem will be कि जिस हिसाब से कंपनी काम कर रही है, आने वाले टाइम में काफ़ी जो लोग हैं वो आई ए आई की तरफ में शिफ्ट होंगे, तो यहाँ पर ये मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि कंपनी को कोई उसका इफेक्ट होने वाला है, क्योंकि कंपनी के जो जो लोग हैं, ये कॉम्पिटिशन बहुत बढ़ जाएगा इस मार्केट में, जिस वजह से कंपनी के जो नेट प्रॉफिट्स हैं ऑलरेडी दस परसेंट के आसपास हैं, तो हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा सात आठ परसेंट के आसपास में चले जाए। और एआई की वजह से इस कंपनी को ही प्रॉफिट होने वाला है। और लोग जो हैं ये जो काम है ये तो करने करवाएंगे ही, मतलब ये काम तो जो मार्केट है ये तो मार्केट तो बढ़ेगा ही, राइट। और लोग इनके पास में आने वाले हैं और ये अपना ज़्यादा नेट प्रॉफिट्स, मतलब कंपनी ज़्यादा प्रॉफिट्स कमा नहीं है, नेट मार्जिन रख नहीं रही है। सो ऑटोमेटिकली इस कंपनी को फ्यूचर में आने वाले में और डेवलपमेंट या फिर और एक्सपेंड, मतलब इस कंपनी का हम लोग देख सकते हैं, इसका बड़ा होना देख सकते हैं फ्यूचर के अंदर, क्योंकि मार्जिन ठीक हैं और एआई की वजह से इस कंपनी की मदद ही होने वाली है, इसकी वजह से एम्प्लॉयज़ का खर्चा जो है इस कंपनी का घटने वाला है। सो हमको एआई की वजह से इसके ऊपर कोई ज़्यादा इंपैक्ट नज़र नहीं आ रहा है। अब अगर फ्यूचर में देख लेते हैं कि इस कंपनी के जो कॉम्पिटिटर्स हैं वो किस हिसाब से कमा रहे हैं और हमें आज के दिन जिस भाव पे IPO लेके आई ये कंपनी अच्छी वैल्यू के ऊपर अपना शेयर्स दे रही है या फिर हमसे महंगे में शेयर्स अपने को बेच रही है। अगर उसका अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे पी और पीबी रेशियो निकाल लेते हैं और उनको कंपेयर कर लेते हैं एक बार इनके साथ में, कॉम्पिटिटर्स के साथ में। सो यहाँ पर जो कंपनी की नेटवर्थ है आज के दिन वो है एक हज़ार, सॉरी, दस करोड़ के आसपास में है। सो दस करोड़ और कंपनी का जो वैल्यू है आज के दिन वो कितना है, इसको हम मल्टीप्लाई कर देते हैं शेयर प्राइस के साथ में, जो कि कितना है 165। सो यहाँ पे कंपनी अपनी पूरी वैल्यू लगा रही है 170 करोड़ रुपए। सो 170 करोड़ को हम डिवाइड कर देते हैं कितने से, नेटवर्थ कितनी थी 10 करोड़, 10 करोड़ मतलब 11 करोड़ ही मान लेते हैं इसको। सो 11 करोड़ हो गया, हो गया। अब यहाँ पे है 15 का जो है अपने पास पीबी आया है, पीबी रेशियो मतलब price to book value ratio. अब इसी को हम कंपेयर करके देखते हैं कि कितनी ज़्यादा वैल्यूएशन के ऊपर कंपनी IPO लेके आई, तो उसकी बात करते हैं यहाँ पे 6.87, 13, सत्तावन, चार। So on an average maximum जो कंपनी जिसके कॉम्पिटिटर्स इसने डीआरएस में बताया उनसे महंगे के अंदर में ये अपना वो लेके आई है पीबी रेशियो के ऊपर, मतलब वैल्यूएशन ज़्यादा लेके आई है। बट यहाँ पर एक थोड़ा सा कैच है, कंपनी के पास में टोटल कितने 44 करोड़ रुपए जाने वाले हैं, तो अराउंड 40 करोड़ सो इसके जो नेटवर्थ है उसके अंदर में ऐड होने वाले हैं। तो यहाँ पे 10 करोड़ के आसपास में इसके आज के दिन नेटवर्थ है, जो कि 40 करोड़ के आसपास में और ऐड होंगे। तो यहाँ पे इसका जो नेटवर्थ है वो तकरीबन कितना हो जाएगा, 50 करोड़। सो 50 करोड़ से इस बार इसको कैलकुलेट करके देखते हैं, बाकी बाद में हम लोग इसको कंपेयर अगेन करेंगे। सो यहाँ पे तीन साढ़े तीन का पीबी रेशियो आ गया। तो अब इसको मेन जो कंपेयर करेंगे वो मेन माना जाएगा। तो ये है 7 का पीबी, 13 का पीबी, मतलब सभी के पीबीज में सबको मात दे रही है। सो यहाँ पे वैल्यूएशन जो है आफ्टर द IPO हम लोगों ने देखी है वो सभी को मात दे रही है, क्योंकि जिन कंपनी के साथ में हम लोग कंपेयर कर रहे हैं वो ऑलरेडी लिस्टेड है, मतलब आफ्टर द IPO ही उनके साथ कंपेयर कर रहे हैं, और इसका भी आफ्टर द IPO अच्छा वैल्यूएशन, पीबी रेशियो अच्छा है, मतलब वैल्यू तो ठीक दे रही है। अब नेक्स्ट जो हम बात करते हैं पी रेशियो की, कमाई कितनी कर रही है जिस हिसाब से प्राइस इन्होंने रखा है, और कॉम्पिटिटर्स के साथ में कंपेयर करके देखते हैं तो अभी रिसेंट रिजल्ट के अकॉर्डिंग जो कमाई है वो कितनी है, दो करोड़ पचहत्तर लाख रुपए। अब इसी को हम थोड़ा सा देख लेते हैं, दो करोड़ पचहत्तर लाख। तो यहाँ पे जो पी रेशियो आ गया वो इकसठ का आ गया, सिक्सटी वन का। सो सिक्सटी वन का जो अब यहाँ पे इसके सुधरने की उम्मीद हमने क्योंकि नहीं है, क्योंकि अगर लोन वोन होता, अगर वो कंपनी चुका देती तो हम इसको भी कंपेयर करके देख लेते after the IPO, but after the IPO भी यही वैल्यूएशन रहने वाली है। सो इसको कंपेयर हम आसानी से कर सकते हैं। जो सिक्सटी वन का है तो यहाँ पे P ratio thirty one, forty five, forty eight, ninety one, fifty one. So kind of कमाई इतनी अच्छी नहीं कर रही है कॉम्पिटिटर्स के मुकाबले। अगर कॉम्पिटिटर्स में अगर देखा जाए जो कमाई भी अच्छी कर रहा है और वैल्यू भी, भी अच्छे लेवल पर अवेलेबल है, तो उसको थोड़ा सा एक बार देख लेते हैं, जिसका नाम है देव इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजीज। तो ये ठीक ठाक ले रहा है, मतलब इसके प्राइस टू बुक वैल्यू थोड़ा महंगा है, बट ये कमाई अच्छी कर रहा है। सो अब हमें इसके अंदर अप्लाई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए उसका हम अलग से स्टडी करेंगे इस इस कंपनी के बारे में, तो हम उसमें पता लगा पाएंगे, जो कि आप फ्यूचर में बने रह सकते हैं। चैनल के ऊपर हम लोग स्टडी करते रहते हैं। अब फाइनली हम लोग इस नतीजे के ऊपर पहुंच रहे हैं कि वैल्यूएशन जो है वो थोड़ी सी कमाई इतनी अच्छी नहीं करी कॉम्पिटिटर्स के मुकाबले, बट पीबी रेशियो ठीक ठाक है, मुकाबले अच्छा है। सो फाइनली वैल्यूएशन तो ठीक ठाक मिल रही है अपने को, अगर ओवरऑल वैल्यूएशन देखी जाए, क्योंकि पीबी रेशियो सस्ता है, पी रेशियो महंगा है। सो ओवरऑल देखा जाए तो वैल्यूएशन ठीक है, इतनी बुरी नहीं है और कंपनी के फ्यूचर में बढ़ने की उम्मीद है जिस हिसाब से कंपनी ने ग्रोथ नजर करा रही है। दूसरा, अगर हमें IPO के लिस्टिंग गेन्स देखने को मिल सकते हैं कि नहीं, उसके बारे में अगर थोड़ा सा ट्रेंड को देख लेते हैं, और वो हमें मिलेगा कहाँ पे, ग्रे मार्केट प्राइस GMP। तो यहाँ पे यूडीज सॉल्यूशंस जिसका GMP चल रहा है वो सोलह सत्रह परसेंट के आसपास चल रहा है। अगर ये आपको at the end of the listing, मतलब ये जो क्लोजिंग तक है, IPO क्लोजिंग डेट तक थर्टी परसेंट से अबाउट मिलता है अगर ये पोर्शन, तो हम अब इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं अच्छे से, कोई इश्यू नहीं है। बाकी फ्यूचर के अंदर इसके अंदर अप्लाइड बने रहना, मतलब फ्यूचर इन्वेस्टेड रह, बने रहना, वो थोड़ा सा रिस्की हो सकता है। उसके लिए अपने दूसरी कंपनी जिसके कॉम्पिटिटर्स हैं वो अच्छे वैल्यूएशन पर मिल जाएंगे। बाकी अगर थर्टी परसेंट से ऊपर ये रहता है तो हम इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज इग्नोर करें तो बेटर है। See you tomorrow.